नमस्कार साथियों, KeyFact में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं saradha chit fund घोटाले में पूर्व वित्त मंत्री पी चिदम्बरम की पत्नी Nalini Chidambaram की और उनके साथ जो चार और सह आरोपी हैं उनकी छह करोड़ की संपत्ति Enforcement Directorate अर्थात ED ने कुर्क की है। कुर्क करने के बाद उसको अटैच कर दिया गया है। अब तक टोटल इस केस में 600 करोड़ की संपत्ति को कुर्क कर चुकी है ED। चिट फंड घोटाला, जो saradha chit fund घोटाला था या जो पोंजी स्कीम घोटाला था, इसकी शुरुआत 2008 में बंगाल में की गई थी, पश्चिम बंगाल में, और ये बहुत बड़ा घोटाला माना जाता है पश्चिम बंगाल का। ये स्कीम क्या थी, बहुत बार लोग इस पे सवाल पूछते हैं। ये स्कीम थी कि बॉन्ड्स के थ्रू लोग पैसा इन्वेस्ट करिए आप, और बॉन्ड्स के थ्रू 25 साल में 34 गुना रकम कर देंगे और 15 महीने में 2 गुना रकम कर देंगे। एक सागौन की लकड़ी के ऊपर इसको पैसा लगाने की बात थी, एक आलू के ऊपर लगाने की बात थी, ऐसी ही दो तीन चीजें मिला करके इस पूरे प्लान को बनाया गया था, इस पूरे स्कीम्स को बनाया गया था। लेकिन होता क्या है कि धीरे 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 जब कई हजार करोड़ रुपया लोगों का निवेश हो जाता है, उसके बाद एक दिन इसका दफ्तर शट डाउन कर दिया जाता है, इसका दफ्तर बंद कर दिया जाता है। जांच में ED और सीबीआई की जांच में पता चला है कि इस घोटाले के तार जो हैं वो आम आदमियों तक ही नहीं हैं, इसके घोटालों के तार जो हैं विभिन्न पार्टियों के, उसमें टीएमसी भी है, उसमें कांग्रेस पार्टी भी है, उसमें कम्युनिस्ट पार्टी भी है, इसके साथ साथ कुछ और छोटे बड़े पार्टियों के नेताओं के नाम इसमें आए। उसके बाद ये मामला सीबीआई जांच के लिए चला जाता है। आप लोगों को याद होगा कि 2019 में एक आईएएस ऑफिसर से पूछ करने, पूछने जब सीबीआई जाती है तो ममता बनर्जी उसके खिलाफ धरना देने लगती हैं, क्योंकि ममता बनर्जी की पार्टी के बहुत सारे नेता इस घोटाले में फंसे हुए हैं। लेकिन बहुत कम लोगों को पता है कि इस देश के वित्त मंत्री, पूर्व वित्त मंत्री पी चिदम्बरम की पत्नी Nalini Chidambaram इसकी सबसे बड़े आरोपियों में से एक हैं। हालांकि एक और आरोपी थे मुकुल रॉय। मुकुल रॉय पहले टीएमसी के नेता थे, फिर उसके बाद भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन करते हैं, फिर उसके बाद छोड़ करके भारतीय जनता पार्टी चले जाते हैं। आजकल फिर वो टीएमसी के नेता है, उनका भी नाम आया। इसके अलावा और भी कई लोगों के नाम इसमें आते रहे हैं। लेकिन सीबीआई और ED की जो चार्जशीट है उसमें जो नाम आए हैं, जिनके खिलाफ एविडेंस मिला है, उनकी संपत्ति को अटैच किया जा रहा है। ऐसा कहा जाता है, सीबीआई के द्वारा, ED के द्वारा कहा गया है कि लगभग ढाई हजार करोड़ रुपए की का निवेश लोगों का इस पूरे स्कीम में किया गया था, जिसमें से एक हजार नौ सौ तिरासी करोड़ की रकम आज तक लौटाई नहीं गई है। उसके अगेंस्ट अब तक ED और सीबीआई ने मिलकर के कुल 600 करोड़ की संपत्ति ही रिकवर की है इन सारे नेताओं से। जांच अभी भी चल रही है। इसकी जांच आसाम तक भी पहुंचती है। आसाम में भी कांग्रेस के कई सारे नेता इसमें फंसते हैं।
उसके अलावा कुछ और छोटी पार्टियां आसाम की हैं, उनके भी नेता का इन्वॉल्वमेंट इसमें आता है कि ये लोग भी इसके इस पूरे स्कीम को फैलाने में और इसके द्वारा धन उगाही करने में शामिल रहे हैं। हाल में ही अभी जो फैसला आया है, या फैसला तो नहीं कर सकते एक तरीके से, कि जो ईडी ने आदेश दिया है उसके अगेंस्ट और जो अटैच की गई संपत्ति, मैं उस पर बात करूंगा। मैं बात करने वाला हूं दो बड़ी महत्वपूर्ण चीज़ों पे। देखिए, एक करोड़ चालीस लाख रुपए का डायरेक्ट कनेक्शन निकल के आता है पी चिदम्बरम की पत्नी Nalini Chidambaram के ऊपर। Nalini Chidambaram के साथ तीन और लोग हैं, एक कांग्रेस के नेता हैं बहुत बड़े, वो भी इसमें शामिल है। एक सीपीएम के नेता है देवेंद्र नाथ विश्वास, ये भी लपेटे में आ जाते हैं, ठीक है। अंजना दत्ता की एक कंपनी है, वो भी इसमें लपेटे में आ जाती है, जो आसाम के रहने वाले हैं। तो इस तरीके से इन सब लोगों की मिला करके छह करोड़ की संपत्ति फिर से अटैच की है। हाल में ये भी खबर आ रही है कि बहुत जल्दी ही कुछ और संपत्तियां अटैच की जाएंगी, उस पर Enforcement Directorate कार्रवाई कर रहा है। सबसे पहले इसकी जांच सीबीआई के पास जाती है, सीबीआई इसकी जांच करती है, उसके बाद एक चार्जशीट दाखिल करती है कोलकाता हाई कोर्ट के अंदर। उस चार्जशीट में जितने जितने लोगों के नाम होते हैं उनके उनका उनके जांच करने की फिर से इजाजत मिलती है कोलकाता हाई कोर्ट से सीबीआई को। फिर सीबीआई ये सीबीआई और Enforcement Directorate मतलब ईडी इस पे ज्वाइंट, क्योंकि इस पे कुछ मनी लॉन्ड्रिंग और इस तरीके के भी केसेस सुनाई दे रहे थे। और जब ये सारी चीज़ें आती हैं और इसमें सारी बातें खुल करके आती हैं तब ये पता चलता है। एक बार मैं फिर से आंकड़ा बता देता हूँ, 2460 करोड़ का ये घोटाला है जो सीबीआई और ईडी ने मिल करके जो फिगर दिया है। उसके अलावा इसमें से नौ सौ तिरासी करोड़ अभी भी लोगों के बकाया है, 600 करोड़ की संपत्ति इसमें अटैच की गई है। तो ये है इसका पूरा लब्बोलुआब। इसीलिए मैंने टाइटल दिया है कि कांग्रेस की मुसीबतें तो कम होने का नाम ही नहीं ले रही। हालांकि Nalini Chidambaram की संपत्ति अटैच करने जब अटैच हुई है तो इसकी खबर बहुत सारे मीडियाज में नहीं थी। मुझको लगता है कि ये खबर बहुत महत्वपूर्ण है, इसको लोगों को बताना चाहिए कि कांग्रेस पार्टी में किस तरीके से चिदम्बरम, उनके बेटे पी चिदम्बरम, उनके बेटे का, कार्तिक चिदम्बरम और उनकी मां Nalini Chidambaram, किस तरीके का इन कांग्रेसियों का घोटाले का जाल पूरे देश में फैला हुआ था और उसी पे अब हथौड़ा चल रहा है। तो ये संसद से लेकर के सड़क तक बिलबिलाए हुए घूम रहे हैं और ये नसीहत सबको दे रहे हैं कि सरकार कैसे चलानी चाहिए और व्यवस्थाएं कैसे चलनी चाहिए। हाल ही में प्रधानमंत्री NarendraModi में लोकसभा प्रधानमंत्री NarendraModi में राज्यसभा में भाषण देते हुए एक बात कही थी। उन्होंने कहा था कि ये जितने भी विपक्षी इकट्ठा हुए हैं ये सब ईडी के डर की वजह से इकट्ठा हुए हैं। खैर उन्होंने किस सेंस में बात की थी वो तो वही जाने, लेकिन एक बात तय है कि समय भले लगेगा लेकिन ये घोटालेबाज पकड़े जाएंगे और पकड़े जा रहे हैं, इनकी संपत्तियां अटैच की जा रही हैं। अब एक महत्वपूर्ण बात है कि कोर्ट जो है, चाहे वो हाई कोर्ट हो, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो, चाहे वो लोअर कोर्ट हो, इनको भी उसी मुस्तैदी से इस मामलों को देखना चाहिए और जल्द से जल्द इन मामलों को निपटाना चाहिए। होप आप लोगों को ये खबर अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी होगी तो अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा, चैनल को Subscribe करिएगा, चैनल को प्यार दुलार देते रहिएगा। धन्यवाद, नमस्कार, प्रणाम।